Hello, welcome to our channel fact check 2.0। Idiom phrases की जो हमने सीरीज स्टार्ट की थी उसकी ये सेकंड वीडियो हमारी, इससे पहले एक वीडियो डाल चुके हैं, आप चाहे तो उसे देख सकते हैं। So let's start the video. First हमारा जो idiomandphrases है वो है आज का butterflies in the stomach. Butterflies in the stomach काफ़ी कॉमन एक idiom है। इसका मतलब होता है कि फीलिंग नर्वसनेस, जो नर्वस फीलिंग होती है जब आप वो फील करते हैं तो उसे कहा जाता है butterflies in the stomach. For example, looking down from a height always gives me a butterflies in the stomach. तो इसको सिंपली आप ये भी कह सकते हैं looking down from a height always gives me butterflies, तो वो अंडरस्टूड है कि बटरफ्लाइज इन द स्टमक की बात हुई हो रही है यहाँ पे। तो मतलब किसी भी तरीके की फीलिंग जो कि नर्वसनेस है, थोड़ी वियर्ड फीलिंग दे रही है, तो उस सिचुएशन को हम बोलते हैं कि बटरफ्लाइज हैं स्टमक में, butterflies in the stomach. Next है बॉयल द ओशन। अब बॉयल द ओशन का मतलब होता है to try to do something that is very difficult और impossible, specially when starting something. तो बॉयल द ओशन का यहाँ पे सिंपल सा मतलब है कि अगर हम ओशन को, पूरे ओशन को बॉयल करते हैं तो ऑब्वियसली बात है कि वो एक इम्पॉसिबल सा टास्क है, मतलब बहुत ज़्यादा मुश्किल है, नेक्स्ट इम्पॉसिबल है। तो इस तरीके का कोई भी काम करना जो कि बहुत ज़्यादा मुश्किल हो तो हम उस काम के लिए यूज़ करते हैं बॉयल द ओशन। और स्पेशली जब कुछ नया स्टार्ट करते हैं तो अगर हम स्टार्टिंग में ही टारगेट कर ले कि हाँ भाई बहुत ज़्यादा कुछ करना है, अचीव करना है कम दिनों में, तो वो कुछ ऐसी इम्पॉसिबल सिचुएशन हो जाती है जो कि पॉसिबल नहीं होती यूजुअली, तो उसके लिए यूज़ करते हैं boil the ocean. For example अगर uh, बोले don't try to boil the ocean in the very beginning, things will take time. तो मतलब स्टार्टिंग में ऐसा नहीं है कि स्टार्टिंग में आपको सब कुछ मिल जाएगा या कुछ ही दिनों में आप कोई भी काम स्टार्ट करते हैं कुछ ही दिनों में आप बहुत ज़्यादा अचीव कर लेंगे उसमें, तो टाइम लगता है चीज़ों में, तो इसलिए स्टार्टिंग में ही और ओशन को बॉयल करने की कोशिश ना करिए। तो इसका मतलब ये होता है बॉयल द ओशन। थर्ड है हमारा ब्रेक प्रेशियंस हेड। इसका मतलब होता है to fail to use the correct grammar. जो प्रेशियंस थे वो ग्रामेरियन थे, रोमन ग्रामेरियन थे। तो यहाँ पे इस idiom का मतलब भी आपको याद रहेगा अगर आपको ये याद है कि जो प्रेशियंस हैं वो एक ग्रामेरियन थे, तो अगर उनका सर तोड़ना, तो इसका मतलब सिंपल सा है कि जब आप एक बैड ग्रामर यूज़ करते हैं किसी भी सेंटेंस में, जब आप एक ग्रामर को काफ़ी गलत तरीके से यूज़ करते हैं उसमें, तो उसको हम कहते हैं ब्रेक प्रेशियंस हेड। नेक्स्ट है आपका कजल वंस ब्रेन। कजल एक रॉड टाइप की होती है, मतलब किसी भी मटेरियल की बनी हुई एक थिक रॉड जिससे किसी को भी पीटा जा सके, चाहे वो एक बेसबॉल का डंडा हो या हॉकी का डंडा हो, किसी भी टाइप का, मतलब एक थिक स्ट्रेट रॉड, उसको बोलते हैं कज्जल। तो कज्जल वंस ब्रेन का मतलब सिंपल सा यहाँ पे कि ब्रेन को उस थिक डंडे से पीटना, इस टाइप का कुछ।
तो इसी से याद आ सकता है आपको कि थिंक हार्ड, कुछ ऐसी चीज़ रिमेंबर करने की कोशिश करना जो कि आपको याद ना आ रही हो। तो think hard about a problem या कोई भी जो चीज़ है जो कि याद ना आ रही हो आपको, उसको सोचने के लिए अपने दिमाग पे जोर डालना, उसको कहा जाता है cudgel one's brain. For example जैसे ही cudgelled his brains to remember her name, उसे अपना ब्रेन जो है वो कजल करना पड़ा टू रिमेंबर हर नेम। अगला है a chink in someone's armour, a weak point in someone's character और arguments which makes them vulnerable to attack. देखिए चिंक का मतलब पता ही है आपको, चिंक का मतलब होता है कोई भी क्रैक किसी भी टाइप का, और आर्मर जो प्रोटेक्टिव लेयर होती है या जो बचाता है, शील्ड टाइप की जो होती है वो बचाता है। तो अगर किसी के शील्ड में कोई क्रैक होगा तो इसका मतलब वो क्रैक से उस शील्ड को तोड़ा जा सकता है, उस क्रैक पे उस क्रैक पे अटैक करके। तो यानी वो क्या है, वो उसका वीक पॉइंट है उसके आर्मर का, जो उसको सेव कर रहा है उस आर्मर का वो वीक पॉइंट है। तो किसी के भी आर्मर का वीक पॉइंट होना मतलब उसके किसी भी आर्ग्यूमेंट में या उसका कैरेक्टर जो भी है उसमें कोई वुलनरेबल पॉइंट हो, कोई वीक पॉइंट हो, तो उसको कहा जाता है a chink in someone's armour. For example, though she is good in theory but lack of practical knowledge is chink in her armour. यानी वो थ्योरी में अच्छी है बट प्रैक्टिकल नॉलेज की कमी जो है वो चिंक इन हर आर्मर है, उसकी आर्मर में एक क्रैक है, ठीक है, वीक पॉइंट है उसका। तो ये थे आज के हमारे idiomandphrases. होप आपको कुछ हेल्प हुई हो। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।